हेलो फ्रेंड, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ BAL VIKAS एवं शिक्षा शास्त्र का पार्ट 16। इससे पहले 15 पार्ट अपलोड कर चुका हूँ। जिन लोगों ने मेरे प्रीवियस वीडियो नहीं देखी है वो देख सकता है। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। पहला क्वेश्चन है, बालक का सामाजिकरण कब आरंभ होता है? तो शैशवावस्था होती है जो 0 से 5 वर्ष होती है, उसमें बालक का सामाजिकरण प्रारंभ हो जाता है। सामाजिकरण में बालक सबसे पहले किसको पहचानता है? तो सामाजिकरण में सबसे पहले बालक माँ को पहचानता है। बालक का सामाजिकरण कब पूर्ण हो जाता है? तो किशोरावस्था में बालक का सामाजिकरण पूर्ण हो जाता है। बालक के गिरोह की अवस्था कौन सी है कहलाती है? तो बाल्य अवस्था कहलाती है बालक के गिरोह की अवस्था। बालक में नकारात्मक सोच कौन सी अवस्था में उत्पन्न होती है? तो किशोरावस्था में बालक में नकारात्मक सोच, अ, प्रारंभ होती है, उत्पन्न होती है। सामाजिक अधिगमन का सिद्धांत किसने दिया था? तो बंदूरा और वाल्टर, जिन्होंने सामाजिक अधिगमन का सिद्धांत दिया था। मनोसामाजिक विकास का सिद्धांत किसने दिया था? तो एरिक्सन ने मनोसामाजिक विकास का सिद्धांत दिया था। समायोजन की अवस्था कौन सी अवस्था कहलाती है? तो शैशवावस्था ही समायोजन की अवस्था कहलाती है। बालक नए नए मित्र कब बनाता है? तो जब वह स्कूल जाता है। वर्तमान में विद्यालय जाने की उम्र कितनी है? तो वर्तमान में विद्यालय जाने की उम्र 3 वर्ष है। औपचारिक शिक्षा प्रारंभ होने की उम्र कितनी है? तो औपचारिक शिक्षा प्रारंभ होने की उम्र 6 वर्ष है। औपचारिक शिक्षा किसे कहते हैं? तो स्कूल में दी जाने वाली शिक्षा या संस्थानों में दी जाने वाली शिक्षा क्या कहलाती है? औपचारिक शिक्षा कहलाती है। अनौपचारिक शिक्षा किसे कहते हैं? आंगनबाड़ी में दी जाने वाली शिक्षा या घर में दी जाने वाली शिक्षा क्या कहलाती है? अनौपचारिक शिक्षा। सामाजिकरण की क्रिया कब तक चलती है? तो ज-, सामाजिकरण की क्रिया जीवन भर चलती है। सामाजिकरण की पहली पाठशाला कौन सी है? तो घर या परिवार सामाजिकरण की पहली पाठशाला है। बालक कितने माह में अपनी माता को पहचानने लगता है? तो बालक 3 माह में अपनी माता को पहचानने लगता है। श्रम की अवस्था कौन सी अवस्था को कहते हैं? तो शैशवावस्था को श्रम की अवस्था भी कहा जाता है। आप आपस में झगड़ने की भावना कौन सी अवस्था है? आपस में झगड़ने की तो बाल अवस्था। ईर्ष्या भावना कौन सी अवस्था में पैदा होती है? तो बाल अवस्था में ईर्ष्या भावना पैदा होती है। स्वप्रेम, अपनी वस्तु से प्रेम की अवस्था कौन सी है? तो शैशवा अवस्था, जिसमें स्वयं की वस्तु से प्रेम करने की जो चाह होती है वो शैशवावस्था में सबसे ज़्यादा होती है। सामाजिकता मापने की विधि स्केल कौन सी है? तो सोशियोमेट्री, जिसे समाजमिति कहा जाता है, वो सामाजिकता मापने की विधि है।
सोशियोमेट्री स्केल का निर्माण किसने किया था? तो डॉक्टर एडलर ने सोशियोमेट्री का स्केल का निर्माण किया था। डॉक्टर एडलर ने कितनी क्रियाओं के आधार पर सामाजिक परिपक्वता को मापा है? तो 117 सामाजिक क्रियाएं बताई जो जन्म से लेकर किशोरावस्था तक होती हैं। बालक मानव ध्वनि एवं अन्य ध्वनि में अंतर करना कब सीख जाता है? तो एक माह में। अंतर्मुखी एवं बहिर्मुखी में से सामाजिक विकास किसका अधिक होता है? तो बहिर्मुखी का सबसे अधिक होता है। तो दोस्तों ये थे आज के 25 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आगे भी मैं ऐसे ही वीडियो बनाता रहूँगा और जो लोग ऑनलाइन स्टडी करने में रुचि रखते हैं वो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।